Welcome everyone, UNIT 3 चल रहा है MPC005BLOCK 4 का और आगे हम कंटिन्यू करते हैं DISCOURSE ANALYSIS को। DISCOURSE ANALYSIS में आगे बताया हुआ है कि स्टेप्स क्या फॉलो होते हैं DISCOURSE ANALYSIS में, और इसमें लिखा है कि method of DISCOURSE ANALYSIS evaluate the pattern of speech. तो DISCOURSE ANALYSIS में जैसे मैंने आपको बताया था कि स्पीच के पैटर्न्स को एनालाइज किया जाता है। How people talk about a particular subject, मतलब लोग किसी चीज़ के बारे में कैसे बात करते हैं। व्हाट मेटाफोर्स दे यूज़, किस तरह के मेटाफर्स यूज़ किए जाते हैं। And how they take turns in conversation and so on, कैसे वो बारी बारी एक दूसरे को टर्न बाय टर्न बात करने का मौका देते हैं। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे, जैसे मतलब यूजुअली लोग बात कैसे करते हैं बेसिकली उसको स्टडी किया जाता है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि द एनालिस्ट और the researchers of the DISCOURSE ANALYSIS believe that the speech performs an action instead of describing a specific state of affairs और स्पेसिफिक स्टेट ऑफ माइंड। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं रिसर्चर क्या बिलीव करते हैं कि स्पीच एक एक्शन की तरह है, रेदर देन कि वो डिस्क्राइब कर रही है कोई। स्पीच एक इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो एक एक्शन है एक तरीके का जो हम कर रहे हैं, एक एक्टिविटी है, वो एक्शन है जो हम कर रहे हैं अपनी चीज़ों को डिस्क्राइब करने के लिए, ठीक है। And much of this analysis is intuitive and reflective, but it may also involve some form of counting. तो इसमें कुछ चीज़ें तो हम इंट्यूटिव, अ, और रिफ्लेक्टिव देखते हैं कि कैसे लोग अपने इंट्यूशन का, कैसे इंट्यूटिवली लोग बात करते हैं, जैसे वो अपने आप से कुछ बोल रहे हैं, या रिफ्लेक्टिव मतलब वो किसी चीज़ के बारे में रिस्पॉन्स दे रहे हैं, सोच के बोल रहे हैं। और कुछ इसमें in the form of counting भी होता है, जैसे कि टर्न टेकिंग, कैसे बारी बारी एक दूसरे से बात कर रहे हैं कन्वर्जेशन में, और ये सारी चीज़ें। Now researcher collects and interpret information in the following steps. तो इसमें जो स्टेप है, इसमें सबसे पहले टारगेट ओरिएंटेशन होता है कि सबसे पहले जो एनालिस्ट है, जो रिसर्चर है, उसको ये जानना जरूरी है देयर टारगेट और फोकस ऑफ स्टडी, कि उसको अपना फोकस किस चीज़ पे रखना है, डेटा किस चीज़ का कलेक्ट करना है। दूसरा सिग्निफिकेंस ऑफ द डेटा, कि जो डेटा कलेक्ट किया गया है, रिसर्चर नीड्स टू जज और examine the value of the collected data. तो उसका जो डेटा है वो कितना वैल्यूएबल है, कौन सा डेटा सिग्निफिकेंट है, कौन सा इनसिग्निफिकेंट है, उस चीज़ को जज करना। फिर इंटरप्रिटेशन ऑफ द डेटा में analyst needs to try to understand and interpret the data, data को इंटरप्रेट करना है ताकि दूसरे लोग भी उसको समझ पाएँ। फिर एनालिसिस ऑफ द फाइंडिंग्स है कि जो भी, अ, जो भी उसको फा-, जो भी एनालाइज करने के बाद जो भी चीज़ें उसको समझ में आती हैं उसमें वो उसको इंटरप्रेट करेगा, समराइज करेगा, जो भी डेटा है उसका क्या मीनिंग निकलता है। तो इन्होंने एक एग्जांपल आपको क्या दे रखा है कि जैसे software could locate particular words और फ्रेजेस, जैसे सपोज वो उन्होंने किसी की बातों को रिकॉर्ड करा और उसको एनालाइज कर रहे हैं DISCOURSE ANALYSIS में, अब ना वो एक सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे वो एक सॉफ्टवेयर है जो ये चीज़ ढूंढ सकता है कि कोई एक पर्टिकुलर वर्ड या एक पर्टिकुलर लाइन है, फ्रेज है, वो कितनी बार यूज़ हुई है, या उसमें लिस्ट ऑफ वर्ड्स बना के डाल दो सॉफ्टवेयर में अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में और इंसर्ट कीवर्ड्स डाल दो जिसको वो ढूंढेगा अपने आप, तो वो कीवर्ड्स अपने आप ढूंढता रहेगा, वो सॉफ्टवेयर अपने आप एनालाइज करेगा कि उन दोनों की बातों में इस तरह का वर्ड कितनी बार यूज़ हुआ है या इस तरह की चीज़ें कितनी बार यूज़ हुई हैं। तो ये बहुत टिपिकल सी स्टडी होती है जहाँ पे लोगों की बातों को फोकस किया जाता है कि वो कैसे बात करते हैं और एक पर्टिकुलर वर्ड को वो कितनी बार यूज़ करते हैं, या वो अपने एक्सप्रेशंस किस तरह से देते हैं, कैसे बारी बारी एक दूसरे को मौका देते हैं बोलने का। तो वो चीज़ों को एनालाइज करने के लिए सॉफ्टवेयर का भी यूज़ किया जा सकता है जो काउंट कर सकती है स्पीच में कितनी बार वो वर्ड यूज़ हुआ है। ये एग्जाम्पल है ये। तो ऐसे एनालिसिस होता है। देन रेलेवेंस और इम्प्लीकेशंस क्या है, मतलब हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जब हम किसी की बातों का, लैंग्वेज का और इन चीज़ों को एनालाइज करते हैं तो researcher can easily understand the connotation behind historical events as well as current. तो पुराने ज़माने के जो हो चुकी हैं पास्ट इवेंट्स हैं, हिस्टोरिकल इवेंट्स हैं या करंट प्रैक्टिसेस हैं, जो आज के टाइम पे जो चीज़ें हो रही हैं, उसका कोनोटेशन उसके पीछे क्या है। कोनोटेशन का मतलब है सिग्निफिकेंस क्या है उसके पीछे, तो वो क्यों की जाती है। जैसे इसका एग्जांपल मैं आपको देती हूँ। सपोज़ कि एक फैमिली है जहाँ पे हर एक का बर्थडे जो है वो बहुत अच्छे से मनाया जाता है, मतलब चाहे वो छोटा बच्चा हो चाहे वो कोई बहुत बड़ा, जैसे कोई ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर हो, उस फैमिली में जिसका भी बर्थडे आता है वो सारे बहुत अच्छे से मनाते हैं और वो सबको बुलाते हैं उसमें। तो देखो एक तो ये हो गया कि वो बर्थडे मना रहे हैं, ये तो आपको सामने से जो दिख रहा है कि वो बर्थडे मनाते हैं हर किसी का, लेकिन उसके पीछे का कोनोटेशन क्या है। कोनोटेशन ये हो सकता है कि वो एक गेट टुगेदर रखने का बहाना ढूंढ रहे हैं, यहाँ वो बहुत ज़्यादा वैल्यू करते हैं एक दूसरे को, इसलिए एक बर्थडे की तरह वो उस चीज़ को शो कर रहे हैं। तो मतलब कोई भी इवेंट के पीछे के कोनोटेशंस कुछ और भी हो सकते हैं जो हम DISCOURSE ANALYSIS के थ्रू एनालाइज कर सकते हैं। एंड और भी और सिग्निफिकेंस क्या दे रखे हैं, जैसे कि enable us to understand condition behind a specific problem, कि किसी प्रॉब्लम के पीछे क्या कंडीशंस हो सकती है। फिर helps in gaining a comprehensive view of the problem, problem का एक कॉम्प्रिहेंसिव कंप्लीट व्यू गेन करने में हेल्प हो सकती है। Helps researcher in understanding hidden motivation within our self, hidden motivation क्या हो सकती है लोगों में, किस तरह वो उसको सॉल्व करते हैं प्रॉब्लम्स को। Through critical thinking about an analysis of situation, it is as ancient as mankind of philosophy itself, no method और थ्योरी ऐसे मतलब ये कह रहे हैं कि अपनी बातों को एनालाइज करना या अपनी थिंकिंग को एनालाइज करना ये बहुत पुराना है। जैसे हमारी फिलॉसफी जितनी पुरानी है ना, उसमें भी हम अपने थॉट्स वगैरह को ही एनालाइज करते थे, तो उसी उसी चीज़ को आज के टाइम पे एक रिसर्च में DISCOURSE ANALYSIS का नाम दे दिया गया है। It helps in maintaining interpretation of the people and the world. कैसे लोग अपने वर्ल्ड को इंटरप्रेट करते हैं, मीनिंग निकालते हैं और चीज़ों को डीकंस्ट्रक्ट करने में हेल्प मिलती है। डीकंस्ट्रक्ट होता है जैसे कंस्ट्रक्ट करना मतलब जोड़ना, डीकंस्ट्रक्ट मतलब छोटे छोटे तोड़ के समझना, deconstruction. And it can be applied to any text that is to any problem और सिचुएशन, मतलब किसी भी प्रॉब्लम सिचुएशन में हम DISCOURSE ANALYSIS कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट टाइप की रिसर्च है, थोड़ा सा अलग है, साइंटिफिक इतनी ज़्यादा साइंटिफिक नहीं है, बहुत सारी इसकी लिमिटेशंस भी हैं। तो ये DISCOURSE ANALYSIS है। इसके बाद आगे है issues of reliability and validity. तो यहाँ पे देखो जो मैंने आपको बोला इसकी जो इश्यूज़ हैं यानी कि जो इसमें लिमिटेशंस हैं वो ये है कि इसमें एक प्रॉपर फॉर्मेट नहीं है, गाइडलाइन नहीं है। एक तरह से जैसे हमें पता होता है एक साइंटिफिक रिसर्च में एक प्रॉपर फॉर्मेट होता है, एक प्रॉपर गाइडलाइन दी होती है कि हमें कैसे कैसे करना है, क्या क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं। इसमें एक थोड़ा सा ये क्योंकि इतना साइंटिफिक नहीं है तो इसमें प्रॉपर फॉर्मेट्स नहीं है। And the interpretation of the information collected through this data is again questionable as it may involve the subjectivity और बायसनेस ऑफ द रिसर्चर। तो यहाँ पे अगेन कह रहे हैं कि जो डेटा कलेक्ट करता है और जब उसको एनालाइज करता है, जब किसी की बातों को कोई एनालाइज करता है तो कह रहे हैं वहाँ रिसर्चर की खुद की सब्जेक्टिविटी उसमें आ सकती है, क्योंकि जब वो किसी और की बातों को एनालाइज कर रहा है तो वो खुद की अपने बायस या अपने परसेप्शन से सुन रहा है, उन चीज़ों को अपने हिसाब से समझ रहा है। अब वो क्या समझ रहा है वो कुछ अलग हो सकता है, हो सकता है कोई और समझे तो उसको कुछ और चीज़ नजर आए, तो वो सब्जेक्टिविटी इसमें हो सकती है डेटा में। Reliability and validity of one research finding depends on the force and logic of one argument. कि मतलब कौन कितने अपने आर्ग्यूमेंट को कितने फोर्स के साथ बोल सकता है या कितना लॉजिक से रख सकता है, उस पर डिपेंड करेगा उसकी रिलायबिलिटी और वैलिडिटी। एक बोलेगा कि नहीं मेरे कहने का मतलब तो ये था और उसको वो बहुत ज़्यादा फोर्सफुली बोल पा रहा है, बहुत लॉजिकली, तो उसी को रिलायबल और वैलिड माना जाएगा। दूसरा नहीं कह पाएगा तो उसको रिलायबल नहीं माना जाएगा। तो यहाँ पे बातों से रिलेटेड रिसर्च हो रही है, किसी के बोलने पर डिपेंड कर रहा है, तो वो जितना फोर्सफुली उसको कन्विंस कर लेगा उतना ज़्यादा वो रिलायबल लगेगा। तो थोड़ा साइंटिफिकली सही नहीं माना जाता, देखा जा रहा है। The validity of critical analysis is therefore dependent on the quality of rhetoric. Rhetoric का मतलब होता है आप किस तरीके से अपनी बात को प्रेजेंट करते हो, मतलब आप अपने आर्ग्यूमेंट को किस तरीके से कम्युनिकेट करते हो और किस तरह से लोगों को इन्फ्लुएंस करते हो कि वो आपकी चीज़ों को बहुत जल्दी परसीव कर ले और एक्सेप्ट कर ले। तो रेटोरिक वो होता है कि आपने किस तरीके से कम्युनिकेट किया। एक बोलता है तो लोग नहीं सुनते, एक पर्सन है वो जिस तरीके से बोल रहा है लोगों को बोरिंग लग रहा है वो नहीं सुन रहे, दूसरा ही वही चीज़, दूसरा पर्सन सेम चीज़ बोलता है तो लोग बड़े ध्यान से सुनते हैं। तो रेटोरिकली कितना अच्छे से आप एनालाइज चीज़ों को प्रेजेंट कर रहे हो उस पर डिपेंड करता है कि आपकी बातों को किस वे में लिया जा रहा है। तो ये सारी इसकी लिमिटेशंस हैं जिस वजह से ये रिलायबल या वैलिड कम मानी जाती है, क्योंकि इतना ज़्यादा साइंटिफिक नहीं है। फिर आता है क्रिटिकल DISCOURSE ANALYSIS। तो यहाँ पे अब आप बात हो रही है सी डी ए की, critical DISCOURSE ANALYSIS, and it is nothing but one of the type of discourse based research. तो ये भी एक टाइप की DISCOURSE बेस्ड रिसर्च है। इस मेथड में we try to study the current social and political activities. तो यहाँ पे क्या स्टडी करने की कोशिश हो रही है, जैसे कि सोशल पावर एब्यूज हो गया या डोमिनेंस हो गया, इनइक्वालिटी हो गई। तो करेंटली जो हमारे सोशल प्रॉब्लम्स हैं या हमारी जो पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हैं उसके बारे में जब डिस्कशन होती है, ये मतलब दो चीज़ों के कंटेक्स्ट में होती है, या तो सोशल या पॉलिटिकल, उसको बोलते हैं critical DISCOURSE ANALYSIS। And with the help of this research, researcher explicitly tries to realise, experience, ultimately overcome the social inequality and injustice occurring within society. तो सोसाइटी के बीच में क्या इनजस्टिस हो रहा है, किस तरह की इनइक्वालिटी हो रही है, किस तरह का अब्यूज़ हो रहा है, उन चीज़ों को एक्सप्लिसिटली एनालाइज कर सकता है। एक्सप्लिसिटली मतलब जो चीज़ें दिखे सामने से। And the researcher focuses on the powerful groups of the society. तो जो पावरफुल ग्रुप कौन से होते हैं, जैसे लीडर्स हो गए सोशल ग्रुप के या किसी इंस्टीट्यूशन के जो लीडर्स होते हैं, जिनके जिनके हाथ में कंट्रोल होता है over one or more type of public discourse, तो ये उनकी बातों पे ज़्यादा फोकस करता है। तो जैसे प्रोफेसर जो है वो स्कॉलरली DISCOURSE को कंट्रोल करते हैं, टीचर एजुकेशनल DISCOURSE को कंट्रोल करते हैं कि किस तरह से पढ़ाना है, कैसे बोलना है। ऐसे ही जर्नलिस्ट मीडिया के DISCOURSE को कंट्रोल करते हैं, लॉयर्स लीगल DISCOURSE को कंट्रोल करते हैं, पॉलिटिशियन पॉलिसी को। तो उसके ऊपर रिसर्चर का फोकस होता है जो लीडर होता है, ठीक है, जो पावरफुल होता है। इसकी इम्प्लीकेशंस क्या है, कहाँ कहाँ ये यूज़ किया जा सकता है। तो method allows researcher as well as the research to be an active agent while attempting to expose inequality. तो अगर सोसाइटी में इनइक्वालिटी हो रहा है, इनजस्टिस हो रही है, तो एक्टिव एजेंट की तरह उसको एक्सपोज कर सकता है रिसर्चर, क्योंकि वो उसी के ऊपर काम कर रहा है। फिर researcher critically tries to evaluate social conditions, social conditions को रिसर्चर इवैल्यूएट करने की कोशिश करता है, ठीक है। एंड उसका जो फोकस होता है वो स्ट्रक्चर और social context of media text पे होता है कि किस तरह से मीडिया, मीडिया DISCOURSE का क्या स्ट्रक्चर है, कैसे वो सोसाइटी से रिलेटेड है, इन चीज़ों पे फोकस होता है।
एंड यहाँ पे वो क्या चीज़ एक्सपोज कर रहा है, taken for granted of ideological messages. तो यहाँ पे जो कह रहे हैं कि जो रिसर्चर है उस वो क्या कर सकता है, वो उन चीज़ों को एक्सपोज कर सकता है जिन चीज़ों को, अ, छुपाने की कोशिश करी जा सकती है थ्रू मीडिया या दूसरी चीज़ों के थ्रू। अगर कोई चीज़ छुपाई जा रही है तो उन चीज़ों को वो एक्सपोज कर सकता है उसको एनालाइज करके, ठीक है। फिर discourse analysis is being used critically in applied linguistic which has led to the development of different approach to understand message spread by media. तो मीडिया के थ्रू जो मैसेजेस स्प्रेड किए जाते हैं उसमें ये DISCOURSE ANALYSIS को क्रिटिकली एनालाइज करके वहाँ पे ये यूज़ की जा सकती है, क्रिटिकल, uh, DISCOURSE ANALYSIS। फिर with the help of critical DISCOURSE ANALYSIS language can be used as an interdisciplinary tool and can be used by scholars with various background including media criticism. तो मतलब मीडिया की ही यहाँ पे बेसिकली बात कर रहे हैं कि मीडिया को क्रिटिसाइज करने के लिए या मीडिया को एक्सपोज करने के लिए। अ, मीडिया यहाँ पे वो नहीं है मतलब कि, अ, जैसे आप सोच रहे हो टीवी NEWS चैनल मीडिया की बात हो रही है। मीडिया का मतलब ये है कि जिसके थ्रू जो लीडर्स हैं वो पब्लिक तक अपनी बातें पहुंचाते हैं और वो अपने सोसाइटी को और पॉलिटिक्स को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं उस मीडियम को। Media is the plural of medium, तो किस मीडियम के थ्रू बातें पहुंचाई जा रही हैं उस मीडियम को एक्सपोज करना, उसको एनालाइज करना, उसको क्रिटिसाइज करना। वो मीडियम कोई भी हो सकता है, ठीक है, रिटर्न भी हो सकता है, स्पोकन भी हो सकता है। तो सोशल एक्टिविटीज़ की स्टडी होती है मीडिया टेक्स्ट के थ्रू। <coughs> मीडिया टेक्स्ट में देखो न्यूज़पेपर्स भी हो सकते हैं, इसमें बुक्स भी हो सकती हैं, इसमें आर्टिकल्स भी हो सकते हैं, ठीक है। तो मीडिया टेक्स्ट में ज़रूरी नहीं है कि, अ, टीवी चैनल्स की बात हो रही है। And critically tries to examine the dimensions of theoretical and descriptive accounts of the text, कि जो टेक्स्ट है उसको उनके पीछे क्या थ्योरीज हैं, क्या डिस्क्रिप्शन है, उसको एनालाइज करता है। तो it is one of the best forms of DISCOURSE ANALYSIS which ideologically uses language as a type of social practice. तो मतलब सी डी ए में लैंग्वेज को एक सोशल प्रैक्टिस की तरह माना जाता है, जहाँ पे ये माना जाता है कि अगर हम लैंग्वेज को, अ, को एनालाइज करेंगे तो हम सोसाइटी या पॉलिटिक्स से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स चल रही है हमारी सोसाइटी में उसको हम एक्सपोज कर सकते हैं और वो किस तरीके से लो-, लोगों तक पहुंचती है उस मीडिया को हम एक्सपोज कर सकते हैं। तो ये था क्रिटिकल DISCOURSE ANALYSIS। फिर आगे आता है आपका छोटा सा टॉपिक है कंटेंट एनालिसिस। इसका मतलब वही है कि क्या कंटेंट लिखा हुआ है आपकी बातों में, क्या कंटेंट है। तो one of the method which is use in summarising any form of content only after having a deep study of actual content. तो कंटेंट क्या होता है कि जो चीज़ें बोली जा रही हैं उसमें क्या-क्या बोला जा रहा है, क्या-क्या कवर करा जा रहा है, क्या टॉपिक उसमें बोला गया, उसको कंटेंट बोलते हैं। तो उसको एनालाइज करने को कंटेंट एनालिसिस बोलते हैं।
तो इसमें रिटर्न वर्ड्स को एनालाइज किया जाता है, ओके, एंड, uh, इसको कंटेंट एनालिसिस करने के बाद उसके नंबर्स एंड परसेंटेजेस निकाले जाते हैं। जैसे इन्होंने ना एग्जांपल दे रखा है जिसको देख के आपको समझ आ जाएगा कि मान लो किसी कंटेंट को एनालाइज करते हैं तो उसके बाद इस तरह का रिजल्ट आता है। जैसे researcher can make a statement such as 27% of the program on FM radio in November 2009 mentioned at least one aspect of anti-terrorism compared with only 3% of the program in 2006. मतलब कंटेंट को एनालाइज करके ना हम नंबर्स और परसेंटेजेस बता सकते हैं कि जैसे ट्वेंटी, जैसे नवंबर 2009 में कोई प्रोग्राम हुआ था एफएम रेडियो में, जहाँ पे उन्होंने जितने भी प्रोग्राम हुए थे उसमें से 27% प्रोग्राम ऐसे थे जिन्होंने एंटी टेररिज्म के ऊपर बात की थी, लेकिन 2006 में तो सिर्फ 3% ही ऐसे प्रोग्राम हुए थे एफएम पे जिन्होंने एंटी टेररिज्म के ऊपर बात की थी। तो इस तरह से नंबर्स निकाले जाते हैं कंटेंट एनालिसिस में। तो दो पर्पस यहाँ पे सॉल्व करता है content analysis, helps in removing much of the subjectivity, क्योंकि नंबर्स की बात हो रही है तो सब्जेक्टिविटी कम हो जाती है, ऑब्जेक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, and helps in detection of trend in an easier and simpler manner, कि ट्रेंड कहाँ जा रहा है, कितने परसेंट लोग किस तरह की बातें कर रहे हैं, थोड़ा सा ईजी हो जाता है समझने में। इसका एग्जाम्पल इन्होंने यहाँ दे रखा है, content analysis can be done with the help of media content, media content use हो सकता है, या फिर इज बीइंग यूज्ड और ऑडियंस कंटेंट। ऑडियंस कंटेंट का मतलब है इंडिविजुअल फीडबैक जो होता है, ठीक है। मीडिया कंटेंट होता है जो मीडिया से आ रहा है, ऑडियंस और इंडिविजुअल ऑडियंस हो गया जो लोगों से आ रहा है। तो मीडिया का एग्जाम्पल है प्रिंट मीडिया, ब्रॉडकास्ट, रिकॉर्डिंग, और ऑडियंस का एग्जाम्पल है क्वेश्चन जो लोगों से पूछते हैं, इंटरव्यू लेते हैं लोगों का, ग्रुप डिस्कशन होती है, लेटर टू द एडिटर होता है, इन चीज़ों का एनालिसिस करते हैं। दो तरह के कंटेंट हो गए, मीडिया और ऑडियंस। इसकी इम्प्लीकेशंस क्या है, कहाँ कहाँ पे ये हमें हेल्प कर सकता है। तो it enables the researcher to make links between causes and the effect. Causes and the effect किसका, जैसे जो प्रोग्राम में कंटेंट है उसका ऑडियंस के ऊपर क्या इफेक्ट है, मतलब कितने, कितने लोग उस चीज़ से इफेक्ट हो रहे हैं, कितने लोग, जैसे, जैसे टी आर पीज वगैरह से पता चलता है ना कि एक चैनल को कितने लोग देख रहे हैं, तो उस तरह से कॉज और उसका क्या इफेक्ट हो रहा है उसको एनालाइज किया जा सकता है कि कंटेंट से कितने लोग इफेक्ट हो रहे हैं। Content analysis is use to evaluate and improve the programming of the media world, कि मीडिया में जो भी बातें होती हैं उसको हम उनके जो प्रोग्राम्स हैं उनको इवेलुएट कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं। It helps in increasing awareness and summarising the various notes और डॉक्यूमेंट्रीज, मतलब जो एक स्पेसिफिक इशू के ऊपर बात करती हैं उस तरह की डॉक्यूमेंट्रीज के बारे में पता चल सकता है।
और उसको हम और ज़्यादा अवेयरनेस फैलाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं कि हमारे कंट्री में ज़्यादातर किस चीज़ के ऊपर बात होती है, किस चीज़ के ऊपर प्रोग्राम्स होते हैं, किस टॉपिक के ऊपर डॉक्यूमेंट्रीज बनती हैं और किस पे बननी चाहिए, इस तरह की चीज़ें। It helps in making inferences of the causes, कि कॉजेज़ का इन्फ्रेंस निकालने में हेल्प होती है। तो ये थोड़े से ड्राई से टॉपिक थे इस बारी जो हमने कवर करे थे, DISCOURSE ANALYSIS और कंटेंट एनालिसिस। इतना साइंटिफिक इतना ज़्यादा नहीं है तो थोड़ा सा इसको समझने में थोड़ा सा मुश्किल होता है, बट जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको इसमें लगे आप उसको याद करके अपने एग्जाम में लिख सकते हैं। तो ये ख़त्म हो गया यूनिट यहाँ पे। तो हमारा नेक्स्ट यूनिट अब स्टार्ट होगा। नेक्स्ट यूनिट में हमारा टॉपिक देख लेते हैं क्या है हमारा नेक्स्ट यूनिट का टॉपिक। तो ये ज़्यादा बड़ा यूनिट नहीं है, यूनिट 4 reporting and evaluating in qualitative research, ये हम नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे। I hope you have understood everything and thanks for watching.